असलाम एकुम वियोर्स आपको शो शाम नीद अब हम अपनी चैनल पर आपको लेके आएं काफी अरसे के बाद हमारी आपसे लगात हो रही है हमें कुछ आपके सवालात मौसूल हुए हैं कमिट सेक्शन में आपके रिस्पॉंस को शुक्रिया हम आज आपके उन सवालात का जवाब देंगे पहरा सवाल जो हमें आप comment section में मौसूर हुआ है वो यह कि क्या answer scholarships जो कि Chinese scholarships है क्या उसके उपर Chinese courses के इलावा English courses भी है या कुछ लोगों को वो मिल ही नहीं रहे तो जनित आज आज आपको इस बारे में गाइट करेंगे कि हम कैसे हासिल कर सकते हैं दूसरा सवाल जो है सबसे एहम बात जो है कि क्या हम बगार acceptance letter के यानि कि कोई student apply करता है जिसके बास acceptance letter मजूद नहीं है क्या वो भी अब answer गए scholarships के लिए apply कर सकता है तो आज हम जानेंगे जनित से जनित आप हमारे viewers को guide कीजिए कि हम इस क्यूरी को कैसे हाल कर सकते हैं जी नवीद ये questions हमें receive हुए है यहां मैं एक छोटी सी बात करके फिर मैं आपको screen की तरफ ले चलता हूँ कि हमारे पास answer के अंदर से दो ही university है जिनके campuses पूरे चाइना में पाई जाते हैं तो जो हमारे पास दो university है उसमें एक university है UCAS और दूसरी university है USTC तो UCAS जो है उसमें तो आप बगार acceptance letter के applied नहीं कर सकते हैं लेकिन USTC जो है उसमें आप बगार acceptance letter के भी apply कर सकते हैं और यह मैं अपनी तरफ से नहीं कहा रहा है बलकि last year जब लोगों ने apply किया तो यह USTC वालों नहीं email करके पुद कहा कि अगर आपके पास acceptance letter नहीं है तो आप परिशान नहों आप apply जरूर करें हम आपके फाइल आपके relevant professor के पास बेजेंगे अगर आप उनके साथ compatible हुए तो आपको जरूर acceptance दे दी जाएगी या admission आपको offer करवाया जाएगा आईए मैं आपको स्क्रीन पर ले चलके आपको मजीड डीटेल्स बताता हूँ आईए मैं आपको स्क्रीन पर ले चलता हूँ जैसे कि हम यह पहले भी डिसकस कर चुके हैं लेकिन हमसे काफी लोगों ने सवाल किया कि इंग्लिश प्रोग्राम्स हम कैसे find out कर सकते हैं तो उसके लिए हमने यह special वीडियो बनाई है अगर हम इसमें देखें तो यहां आपके पास है कि see here for the list of eligible schools, institutes and supervisor of USTC and here of UCAS अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो मेरे पास USTC के website redirect हो जाएगी अगर इसके ओपर मैं क्लिक करूँगा तो मेरे पास UCAS की website redirect हो जाएगी for example मैं इस से आगे चलता हूँ तो मेरे पास यहां दो options आते हैं यह website open हो जाएगी और यह दो options आ जाएगे faculty for international programs and cash institutes for international programs पहले हम क्या करते हैं faculty के ओपर एक नजर मारते हैं आप भी देख सकते हैं कि international students किसमें आप यहां master's programs भी देख सकते हैं और PhD programs भी देख सकते हैं जब इन्होंने यह English में सब कुछ दिया हुआ है तो इसमीन यह international students के लिए हैं और international students के लिए basically master's and PhD program English में हैं तो यह भी जो programs यहां आप शो होंगे वो सारे के सारे English programs होंगे वो Chinese programs नहीं होंगे सबसे पहले हम faculty के ओपर चलते हैं तो आप यह देखते हैं कि हमारे पास यह जो faculty है इसके यह different disciplines के लिहास से उन्होंने यह categorize किया हुआ है और उसकी field भी बताई हुए है कि वो किस field में काम कर रहा है for example पहला पहला अगर हम देखें जिंग होंग में basically यह marine sciences इसका जो है discipline है और यह marine biology पर काम कर रहा है और इसका academic title है वो professor है यह full professor है तो आप इनकी profile भी जाकर इसके ओपर क्लिक करकर इनकी profile पर जा सकते हैं तो यह इनकी profile open हो जाएगी है हाँ यहां एक चीज़ यह आ रही है कि professor की profile जो है वो किस में है चाइनीज में है तो इसका एक असान सा तरीका यह है कि आप इसको English पर क्लिक कर दें अगर English में नहीं है तो इसका दूसरा असान तरीका यह है कि आप इसको translate कर सकते हैं Google Translator के जरीए या किसी भी translating software के जरीए तो यह बहुत easy है आप इसको यहां से copy करें और इसको translate कर लें Google Translate में तो इसकी सारे यह जो भी कुछ लिखा हुआ है इसका interest क्या है जो भी इसकी publications वेगरा इसने आपनी profile पर बताई है वो सारी के सारी वहां translate करके आप देख सकते हैं और इनको email कर सकते हैं अच्छा भाईया यह तो हो गया आपका हम back चलते हैं आपके professors को हमने कैसे उनकी profile को find out करना है although उनकी profile Chinese में हो सकती है लेकिन आपको जो program offer करवाया जाएगा वो English में ही होगा तो आप इससे परिशान नहीं हो अब अगली चीज़ आज जनों ने यहां यह भी दीव है कि आप professor के name के जरीए भी उनको find out कर सकते हैं आपने किसी publication में उनका नाम देखा है तो आप यहां उनका नाम put करें वह आ जाएगा आप disciplines के लिहाज से भी कर सकते हैं फिल्ड के लिहाज से भी कर सकते हैं और academic title के लिहाज से भी कर सकते हैं इसके ओपर मैं अगर क्लिक करूँ इसके ओपर अगर मैं क्लिक करूँ तो यह आप देखें प्रोग्राम्स जो हैं वह खुल गए हैं फोर एजेंपल यह एक्रिकल्चर इंफ्रेस्ट्री यह नहीं ओफर खुआ रहे लेकिन इसका सब वह है एक्नोमिक्स एंड मनेज्मेंट का बेजिंग के अंदर है यह दो इंस्ट्यूट से यह एक इंस्ट्यूट है इसके ओपर आप क्लिक करेंगे तो यह इंस्ट्यूट खुल जाएगा अगर हम इसके ओपर क्लिक करके अभी चल पड़ते देख लेते हैं क्या इसमें हमने इसको ओपन किया तो आपने देखा कि ये institute open हो गया, तो आप यहाँ भी देख सकते हैं कि इसके ओपर different options मजूद हैं, हम यहाँ के people देख सकते हैं, तो आप यह देखें, ये लोग जो है basically इस institute के academia हैं, और आप यहाँ से professors भी देख सकते हैं, ये इनके professors हैं, ठीक है, आप इनकी profile पर भी जाके इनकी profile देख सकते हैं और इनको email कर सकते हैं, तो ये एक बहुत ही comprehensive तरीके से मैंने आप आपको बता दिया है कि professor हम कैसे find out करेंगे, और वो program जो ये आफर करवा रहे होंगे वो English में ही होगा, ये तो हमने कर ली कैस की बात, अब हम चलते हैं University of Science and Technology की USTC, तो यहाँ basically आप देख रहे हैं कि two options हैं, यह schools है, schools में इतने सारे schools हैं, यह आप इन schools में से किसी को भी select कर सकते हैं, यहां इनकी faculty है, अगर हम में doctoral supervisors पे click करूँ, तो मेरे पास ये टैब में open हो जाएंगे, तो यह आपके doctoral supervisors हैं, तो आप इन पर क्या कर सेकते हैं, देखें, यह philosophy का है, यह इसका second level discipline है, यह mathematics का है, यह physics का है, और physics के different branches के ओपर जो professors research कर रहे हैं, उनके बारे में बता रहा है, तो आप यह देखें, बड़ा comprehensive सा उन्योंने और बड़ा easy way दिकिया हुआ है, कि आप अपने professor को easily find out कर सकें, अच्छे, यहां मैं अब आपको एक very important बात आपके साथ share करना चाहता हूँ, for example, आपको किसी भी professor से acceptance नहीं मिलती, तो अभी आपने परिशान नहीं होना, पेशक आप master's के हैं, या आप PRT के candidate हैं, आपने परिशान नहीं होना, USTC basically offer करवाती है, कि अगर आपको professor नहीं मिला, तो आप परिशान नहीं हो, आप application fill up करें, हम आपकी file, आपके field interest related professors को send करेंगे, अगर उन में से किसी ने आपको accept कर लिया, तो वो उसके पास आपको accommodate कर देंगे, तो आपने हमत नहीं हार नहीं, अगर आपको acceptance नहीं भी मिला, तो आपने apply जरूर करना है, हाँ जी, अब एक पास, यहाँ सवाल उठता है कि जब हम answer की application fill up करते हैं, तो वहाँ वो professors की information मांगते हैं, कि आपका supervisor कौन होगा, जिसने आपको accept किया है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, कि आपने कोई professor यहाँ से search करना है, जिसके पास आप जाना चाहते हैं, जो आपका desired है, उसकी information आपने वहाँ पूट कर देनी है, ठीक है? बेशक उसने आपको भी accept नहीं किया, क्योंकि आप जब USTC की website पे apply करेंगे, वहाँ भी आप क्या कहते हैं, वहाँ आप उन्हें बताएंगे मेरे पास acceptance नहीं है, यह तरिका पिसिकली उन्होंने मतलमीं USTC वालों नहीं लास्ट एमिल करके उन्हों पताया था, कि अगर आपके पास supervisor नहीं है, तो आप परिशान नहीं हो, application फिल अप करें, और इस procedure को follow करें, तो आपने इस चीज़ को मते नज़र रखना है कि आपने application लास्मी फिल अप करनी है, either you have the supervisor or not, तो आपने परिशान नहीं होना, तो उमीद करता हूँ कि इस वीडियो के बाद आपको English program दूनने में बहुत असानी होगी होगी और English program के professors भी आप बड़े असानी से देख सकत हैं, अगली चीज़, यहां एक और चीज़ है जो मैं आपके सार्श शेयर करना चाहता हूँ, देखें फॉरण फिजिकल एक्जैमिनेशन फॉर्म यहां से मिल जाएगा आपको, ठीक है, इसके बाद, इसके बाद जो important चीज़ है, वो यह है, supervisor's comment page, आप भी देखते हैं कि अगर आपका USTC का है, supervisor, तो उसका एक PDF की तरहां, आज़ेगा PDF में, आपने वो अपने required professor को send करना है, कि वो इसको fill up करें, निचे signature और अपनी stemp लगाके आपको वापस email कर दें, लेकिन आपने UCAS की website पर जब जाएंगे तो, वो आपसे required करते हैं कि आपका supervisor जो है, आपका सिस्टम के अंदर आपका comments letter, यूए supervisor का comment page वहाँ fill up करेंगा online, आपको उनको send करने की जरूरत नहीं होगी, तो UCAS में यह आप देखते हैं कि यह चीज़ नहीं है, कि आपके पास supervisor नहीं है तो आप apply करें, लेकिन USTC आपको opportunity provide करते हैं, कि अगर आपके पास supervisor नहीं भ और आपको accommodate करने की कोशिश जरूर करेंगे अगर आप उनके merit पर पूरे उतरते हैं, अगर आपके क्योरी इसमें resolve हो गई होगी, अगर मजीद आपकी कोई क्योरी हो तो आप मजीद हमारे साथ रापता कीज़ेगा, comments में बताईएगा, और अगर आपको हमारी वीडियो पस फाइंड करना है, secondly, जनियर का बहुत शुकर आपको अपना कीम्टी वर्ट निकाला और हमें समझाया, आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे इस चैनल को लोगों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके औ झाल